હાલો હાલો વાળું કરવા હાલો। तो आज तो है ना मैंने मेथी की सब्जी और बीट का पराठा बनाया। आपने ऐसी मेथी की सब्जी कहीं नहीं खाई होगी हो, ये तो मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ। तो सबसे पहले क्या किया, मेथी को चॉपिंग किया और उसके बाद है ना मेथी को चॉपिंग करनी पड़ती है, झीनी झीनी सुधारनी पड़ती हो। और तुम जाड़ी जाड़ी सुधारोगे ना तो वो अच्छी नहीं बनती, इसलिए छोटी छोटी टुकड़ा करना पड़ता है। उसके बाद है ना उसमें मैं थोड़ा सा धाना डालती हूँ, धनिया, हिंदी में उसको धनिया कहते हैं और हमारे गुजराती में उसे है ना धाना कहते हैं। और धनिया और मेथी को मिक्स करके जो सब्जी बनती है ना वो बहुत स्वादिष्ट बनती है, उसमें बड़ा स्वाद आता है। तो उसको है ना सबसे पहले तो है ना समार के धोनी पड़ती है, अच्छे से धोनी पड़ती है, ऐसे हाथ में चोड़ चोड़ के धोनी पड़ती है और निचोड़ निचोड़ के धोनी पड़ती है। तो सबसे पहले मैंने इसे इसे धो लिया। उसके बाद हम उसकी सब्जी बनाने की तैयारी करेंगे। तो सबसे पहले मैंने लोया ले लिया। लोया है ना बड़ा ही लेना, छोटा लोया लोगे ना तो सबसे पहले क्या होगा कि वो मेथी डालोगे ना तो उसको हिलाने में बहुत दिक्कत आएंगी और वो बाहर निकल जाएंगी। और ये राई डाली मैंने, हमारे घर में है ना राई ज़्यादा खाते हैं, आप आप उसमें वो बोलते हैं ना हिंदी में क्या बोलते हैं, ज़्यादा कम कर सकते हो। और उसके बाद उसमें है ना आदू मिर्च डाली, ज़ीरा डाला। और आदू मिर्च हम लोग ज़्यादा खाते हैं क्योंकि हमारे घर में है ना कांदा लहसुन कम खाते हैं। हमारे सास ससुर है ना वो कांदा लहसुन नहीं खाते हैं, तो उसके लिए जो भी सब्जी बनती है ना उसमें कांदा लहसुन नहीं होता है, उसमें आदू मिर्च ही होता है। और ये देखो मैंने आदू मिर्च डाल के अच्छे से भून लिया तेल में, तेल ज़्यादा रखना पड़ता है हाँ। उसके बाद है ना मैंने मेथी की जो मेथी और धाना मिक्स किया था ना, मेथी और धनिया, वो मैंने डाल दिया उसमें। और उसको ऐसे है ना थोड़ी देर हिलाना पड़ता है, अच्छे से मिक्स करना पड़ता है ताकि है ना वो तेल है ना वो सारी सब्जी में लग जाए। अच्छे से मिक्स करने के बाद ही उसको ऐसे है ना ऐसे रख देना चाहिए। अभी मैं मिक्स ही कर रही हूँ। और ये देखो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और उसको मैं है ना ऐसे ही ढक के रख दूँगी, ऐसे ये ढक्कन रख दूँगी और ऐसे ही पकने दूँगी। और ये तब तक पकती है ना तब तक है ना हम पराठे की तैयारी कर लेते हैं। तो पराठे बनाने से पहले मैं आप सबको ये सब बताना चाहती हूँ कि आप है ना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना, और ऐसी नई नई वीडियो आपको मिलती रहेंगी। अगर आप कोई यूनिक recipe बनाते हो ना घर पे तो मेरे को कमेंट में लिख के भी देना, मैं भी बनाऊंगी घर पे और ऐसे वीडियो बना के दिखाऊंगी और बताना कैसी लगी हो। तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, मेरे को उससे सपोर्ट मिलता है, मोटिवेशन मिलता है, आपको पता है।
उसके बाद ये देखो बीट को ऐसे क्रश कर लिया। उसके बाद थोड़ा सा बीच बीच में है ना सब्जी को हिलाना पड़ता है। और ये देखो टमाटर है ना उसके बाद ही डालने हैं। पहले टमाटर डालने के डाल डाल दोगे फिर सब्जी डालोगे ना तो वो टमाटर है ना सब्जी को पकने नहीं देते हैं जल्दी से। तो ये थोड़ी सी सब्जी पक जाए ना उसके बाद ही उसमें टमाटर डालते हैं। और टमाटर डालने के बाद वो उसको ऐसे ही फिर से पकने देना है, क्योंकि ये अभी आधी ही पकी है, अभी थोड़ी देर उसको पकने में टाइम लगेगा। तो ऐसे ही रहने देना है टमाटर डालने के बाद, ठीक है। और उसके बाद मैंने है ना बड़ा मसाला बाकी रखा था ना, वो चटनी है वो वगैरह, जीरा है वो सब डालना हो ना तो डाल देना। मैं पहले नहीं डालती हूँ मसाला है ना, मैं थोड़ी सी सब्जी पकने के बाद ही डालती हूँ। इससे है ना मसाले का टेस्ट जाता नहीं है और सब्जी बहुत अच्छी बनती है। तो ये देखो हमने सारे मसाले डाल दिए और उसको अच्छे से हिला लिया। अच्छे से हिलाने के बाद हम उसमें थोड़ा सा है ना पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद है ना ऐसे ही वापस हिलाएंगे, वापस ऐसे अच्छी तरह से हिलाएंगे। और ये देखो हमने वापस अच्छी तरह से हिलाया और पानी गर्म होने तक ऐसे हिलाते ही रहना है। उसके बाद मैं उसमें डालूंगी चना का लोट। चना का लोट डालने से है ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है, सब्जी का टेस्ट अलग ही आता है। बहुत वो बोलते हैं ना फरसान खाते हो ना, उसमें जो आपका फरसी टेस्ट आता है ना ऐसा आता है। और ये इसमें फिर से ढक्कन डाल के ऐसे ही रहने देना है। और ये बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है कि है ना ऐसे चना का लोट डालने के बाद है ना उसको हिलाना नहीं है, उसको ऐसे ही पकने देना है। इससे क्या होगा कि सब्जी है ना वो लोहे में बैठेगी नहीं, नीचे है ना वो जलेगी नहीं। तो ऐसे ही चने के लोट को पकने देना है और ऊपर से नमक छिड़क देना है। नमक छिड़कने के बाद जब चना का लोट पक जाए ना उसके बाद ही उसे ऐसे हिलाना है। ये देखो मैं हिला रही हूँ इस तरह से अच्छे से, और कैसे सब्जी हमारी पक के तैयार हो गई है, है ना, बहुत अच्छे से हो गई है हमारी सब्जी। अब थोड़ी ही देर में हम उसे निकाल देंगे। बहुत अच्छे से पक गई है ये सब्जी। थोड़ी देर ऐसे ही रहने देंगे और उसके बाद हम उसे निकाल देंगे। देखो कितनी अच्छी, और ऐसे है ना ऐसे सब्जी बनाओगे ना मेथी की तो वो है ना ग्रीन ग्रीन ही रहेगी, बहुत अच्छे कलर भी नहीं वाला होगा और ऐसे ही रहेगी। और ये देखो मैंने इसको निकाल लिया अलग। हम ठाकुर जी को भोग लगाते हैं उसके बाद ही खाते हैं, तो भोग लगाने के बाद ही हम खाएंगे। तो ये मैं भोग की डिश है ना ठाकुर जी की, उसमें मैंने निकाल दिया। अब हम करते हैं पराठे की तैयारी। पराठे की तैयारी करने के लिए है ना पहले तो मैं लोट को छान लेती हूँ हवाले से, हमारे में गुजराती में तो इसे हवाला ही कहते हैं। और उसके बाद वो चुकंदर था ना, बीट, हमारे गुजराती में तो बीट कहते हैं, उसका ऐसे रस निचोड़ के निकाल लेना है।
और ये देखो मैं निकाल रही हूँ ऐसे ऐसे अच्छे से निचोड़ना है रस को। अच्छे से दबाना है, जितना ज़ोर हो ना बॉडी में वो ताकत लगा के निचोड़ देना है सारा का सारा रस। और देखो उसको है ना ऐसे लोट में डाल देना है, आटा है ना उसमें डाल देना है, आटा में अच्छे से डाल देना है। और भी वो चोटा है ना वो छलाने में, हमारे गुजराती में उसको छलाना कहते हैं, उसमें पानी डाल के फिर से डाल देना है। देखो मैंने पानी डाला, फिर से उसमें डाल देना है ताकि वो जो है ना वो चिपक गया था ना वो भी हमारे यूज़ में आ जाए। उसके बाद हम लोट बांधने की तैयारी करते हैं। अच्छे से लोट को गूंदना है, इतना नरम, बहुत नरम भी नहीं और बहुत कड़क भी नहीं, इस तरह से नरम करके गूंदना है। आप इसमें तेल या है ना घी का मोण भी डाल सकते हो, लेकिन हमें तो ऐसे ही चलता है तो मैंने नहीं डाला है। और ये देखो लोट हमारा गूंद लिया है मैंने, अच्छे से उसमें तेल डाल के गूंद रही हूँ मैं ताकि वो सॉफ्ट हो जाए। जितना सॉफ्ट अच्छा होगा ना उतना हमारा पराठा है ना वो बहुत अच्छा बनेगा। ये देखो मैंने बना लिया, ऐसे लुआ लुआ बनाना है, अच्छे धीरे धीरे से है ना, वो बहुत मोटा ही नहीं और बहुत टुका ही नहीं। और देखो ये मेरे हाथ में लग गया है ना तो बहुत चुभ रहा है, कोई कुछ भी चीज़ वो उसमें टच कर जाती है ना तो बहुत उसमें है ना वो दुखावा होता है। गुजराती में हम ऐसा ही बोलते हैं दुखावा। और ये देखो बेल लेना है इस तरह से पराठा पूरा का पूरा बेल लेना है अच्छे से गोल गोल। और ये देखो चिपक रहा हो ना इस तरह से तो थोड़ा सा लोट भी छिड़क सकते हो ऊपर से, लेकिन मैंने तो नहीं छिड़का है, चलता है। तो अच्छे से बेल लिया, कितना पिंक पिंक अच्छा अच्छा कलर आया है। आज तो मैंने पराठा का मैचिंग कुर्ती भी पहना है तो वो मैचिंग मैचिंग हो गया, सेम पीच हो गया। और ये देखो हमारा पराठा बन के हो गया रेडी। तो अब हम उसे सेकेंगे अच्छे से। अच्छे से सेकने के बाद ही उसको है ना घी में सेकना है। घी में सेकोगे ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप तेल में भी सेक सकते हो, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, पर घी में सेकोगे ना तो बहुत अच्छा वाला टेस्ट आएगा। मैं तो घी में ही सेकती हूँ। और इसे धीरे धीरे गैस पे सेकना है। हाँ, जितना धीरे धीरे गैस पे सेकोगे ना उतना बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये देखो एक साइड हमारा पक गया है, अब हम दूसरी साइड पकाएंगे। एक साइड पकने के बाद उसे उलट पुलट देना है। और ये देखो मैंने तो हाथ से ही ले लिया, ऐसे मुझे कोई दिक्कत नहीं आती। आप है ना ऐसे हाथ से सीधा ट्राई मत करना, जल वल जाओगे। मेरे को तो आदत है रोज़ की। तो ये देखो ये मैंने उलट पुलट कर दिया। उसके बाद है ना उसमें पूरा पका के ही उसमें घी डालना है। तो मैंने पूरा पका दिया, उसके बाद उसमें घी डालूंगी। और ये देखो मैंने घी डाल दिया। अच्छे से घी डालना है, अच्छे से घी में पकाओगे ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और दूसरी साइड भी घी डालना है। एक साइड में घी डाल के पका दिया मैंने और दूसरी साइड भी घी डाल के ऐसे पका देना है। और ये देखो हमारा बन के हो गया रेडी पराठा, पिंक पराठा। क्या कहते हैं इसे?
पिंक पराठा कहते हैं। आप कमेंट में लिखना गुलाबी गुलाबी पराठा, शाम गुलाबी पराठा गुलाबी और ग्रीन सब्जी। हो गया ना अच्छा कॉम्बिनेशन। ये देखो हमारी भोग की थाली हो गई रेडी। बना के खाओ और सब्सक्राइब।